यह सीलिंग ड्राइब पूरे 40 फुटा के लिए शुरू हुई है और पूरा 40 फुटा सील होगा इन्होंने सडके इंक्रोच कर रखी हैं बाइक निकलने की जगा नहीं एंबुलेंस आने की जगा नहीं फाइब रिगेट आने की जगा नहीं यह सीलिंग जो हुई है यह हमने कराइए बिल्कुल कराइए हम पबलिक को जवाब दे हैं यह देखिए कि रेजिडेंशल एरिया में कमर्शल अक्टिविटी चल रही है और वो भी कोई नॉर्मल कमर्शल नहीं तंदूर और भटियां जल रही है एक एक आदमी इस लाके का औ पर तुला पड़ा है इस लाके को उसको सिर्फ अपनी पड़ी है और किसी की नहीं पड़ी है इन दिनों 40 फुटा रोट का मुद्धा बहुत ज़्यादा चल रहा है काने वहां पर सील हुई है तो खास तोर पर इल्जाम यह लग रहा है कि आस्याब ने और आप ने दोने बाप बटी ने मिलके उन दुकानों को सील करवाया है हम जो वीडियो में कमेंट देखते हैं जो लोगों कि रहे मुझसे लोग मिलते हो बताते हैं वह तो बहुत जादा खुश है का अच्छा हुआ यह होना ही चाहिए बहुत जादा तकलीफ हो रही ही लोग कारोबार करें लेकि जो उनकी हद है उसके अंदर कारोबार करें लेकिन दुकंदार आम तोर पे आप दोनों बाप बिटी को ही बतनाम कर रहे हैं कि रोजी खराब कर रहे हैं लोगों को बेरोजगार कर रहे हैं तो क्या इस पर एक्शन आपका जारी रहेगा यह आप लोग कुछ नर्मी क का काम है इसको लोगों को पता होना चाहिए जैसे कि सीवर का काम एमेले का है रोड बनाने का काम एमेले का है तो पब्लिक को जब हम यह बाते करते हैं तो पब्लिक का जवाब पलट के हमें यह आता है हमारे लिए सवाल कि जो आपके काम है आप उन पे क्या कर रहे हैं आप केसे इंक्रोच्मेंट का कोई solution निकले हमने समझाने की भी कोशिश करी हमने बातचीत करने की कोशिश करी लेकिन problem क्या है कि एक element ऐसा है एक बड़ी अबादी में बहुत छोटा सा 1% भी नहीं है वो एक element ऐसा है जो बिगाडने पे तुला पड़ा है इस इलाके को उसको नहीं पड़ी है और किसी की नहीं पड़ी है यह 40 फुटे पर सीलिंग ड्राइव जो हुई है इसकी information यहां के होटल वालों को दो तीन महीने से थी जून से जून से यह सीलिंग ड्राइव यहां पर वो जब आग लगी थी उसके बाद से यह शोशा उड़ गया था कि यहां मैं सेरिया की counselor हूँ मेरे पास आप यकीन नहीं मानेंगे आज तक इतनी कूड़े की complaints नहीं आई है जितनी encroachment की complaints आई है एक एक आदमी इस इलाके का और मतलब पूरे ओखला विधान सभा का परिशान है encroachment से और देखिए कुछ roads हैं यहां पर हमारे वार्ड में जो prime roads है म main road हो गई आपकी अबुल फजल main road हो गई इसी तरह से यह 40 foot अभी बहुत prime road कहलाती है और 40 foot की road थी जिसको इन्होंने बिल्कुली 5 foot का कर दिया है आप यह देखिए कि residential area में commercial activity चल रही है और वो भी कोई normal commercial नहीं तंदूर और भटियां जल रही है उपर 5-5 चेचे floor हैं जि किसी का यह जो भी तंदूर और भटियां जल रही है इसकी वेरे से कोई हाथसा लाना करे हो जाता है तो जवाब देखिए तो पिर हमारी बनेगी ना पबलिक तो हमें पकड़ेगी ना कि आपने क्या करा आपने इंक्रोच्मेंट पर कोई काम नहीं करा तो यह जो सीलिंग किसी को महीना नहीं देंगे एंसी वाले को मैठी हूँया अगर आप से को महीना मांगने के लिए आप मुझे बताइयेगा मैं इसको ठीक करूँगी आपकई कोई दुकान की जो आपकी दूकान की जो आपकी बाउंड्री है वहीं तक आप रही है उसके अंदर चलाइए जो चलाने आप चलाइए बे धड़क चलाइए आपको कोई MCD वाला आके परिशान नहीं करेगा क्या हमारी ये डिमांड कोई गलट डिमांड थी कि आप लोग सड़क छोड़ दीजे पबलिक परिशान हो चुकी है मेरे पास हर दूसरे दिन अभी भी रखियें कंप्लेंट्स में आपको दिखा दूँगी चालिस वुटे के लोगों की कंप्लेंट आती है कि इन होटल वालो अगर कुछ दुकानदार पूरे एरिया को अफेक्ट करेंगे तो हम नहीं चाहते किसी की रोजी रोटी पे पाता है लेकिन ऐसी रोजी रोटी में आपके बरकत कैसे हो रही है जिसमें आप पूरे इलाके को परिशान कर रहे हैं ये तो हमारे इसलाम में भी हदीस है कि अग की कबरे तंग हो जाएंगी तो आप कैसे अपनी हलाल रोजी को रोटी कमा रहे हैं दूसरों का रास्ता तंग करके तो देखिए ये कारवाई जो है और मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं वान कर रही हूं बाकी दुकानदारों को भी अभी भी वक्त है आप लोग अंदर हो सब्सकर नहीं करेंगे कि हम अपनी कान अपनी दुकान जो है उसको अपनी सीमा में चलाएंगे तब तक यह सामने कोई शर्थ नहीं रहा है लेकिन ये इसके बिना डीसी नहीं हों गी तक अप्ली साब मैं आपके चैनल से, चैनल के थूए एक message और एक अपील भी करना चाहती हूँ, चालिस फुटे के residents से especially, वैसे तो देखिए ये चालिस फुटे की इंक्रोच्मेंट से और परिशानी सब को है, लेकिन स्पेशली चालिस फुटे के रेजिडेंट्स से मेरी बहुत अपील है ये कि आप लोगों के घरों के नीचे जो भी तंदूर और भट्टियां जला रहे हैं जो भी इंक्रोच्मेंट कर रहे हैं जिससे आपको परिशानी है रेजिडेंट्स को आप खुल के आईए और खुल के आके मेरे पास कंप्लेंड दीजे आप डाइरेक्ट MCD में जाके कंप्लेंड दीजे आप डाइरेक्ट LG को मेल करिए जहां भी आपका दिल करें, आप वो कंप्लेन करें, आपको मेरे पास आगे करनी है, आप मेरे पास करें, हम आपकी आवास बनेंगे, हम आपके हग के लिए लड़ेंगे, और हम लड़ भी रहें, किसी भी तरीके की इलाके के लोगों को परिशानी हम नहीं होने देंगे, जहा जो हमसे होगा हम वो करेंगे तौछ जालिस फूटा रोड पे लोग बहुत जादा परिशान रहते हैं अश्वार्टे, जालीज फूटा पर पुरी अलागे का है तो क्या चालीज फूटा रोड के बाद आप उन्हे लाघों पे घोर करेंगी जहां जहां इनकर्चमेंट है बिल्कुल होगा, देखिए, सब 40 फुटा, मैंने जैसे आप से बात कहीं, कि प्राइम रोड है, ऐसी एक 6 नमबर, जो है, वो भी है, उसकी भी मेरे पास अंगिना, उसके और मैं मुझे बहुत कहते हैं, लेकिन देखिए, अफसोस की बात क्या है, कि जो RWA है, वो ही चेने बाढ़ा देते हैं, तो ऐसा नहीं कि यहीं तक सीमेत है, अभी हम 6 नमबर भी पूरा जो इंक्रोच्मेंट है, उसे खतम कराएंगे, यह देखिए, अभी क्या है, क्योंकि तंदूर भट्टिया यह उपर फैमिलिया रहे हैं, एक NGT के भी नॉम्स है, कि आप कोईला नहीं जला सकते हैं, अभी तो यहां NGT भी चलान करेगी, तो देखिए, हर जगा इंक्रोच्मेंट पर हम सकती करेंगे, और बहुत लोग कहते हैं, कि यह जो गाडियों का इंक्रोच्मेंट है, यह भी एक बड़ा मुद्दा है यहां पर, तो देखिए, मैं इस पे भी आपको व कर दो, कि जिनकी गाड़ियां सड़कों पर खड़ी हैं, या तो आप उसकी प्रॉपर सिस्टम बनाएए, पार्किंग का, देखिए, प्रॉब्लम है यहां पार्किंग की, हम भी मान रहे हैं यह बात, जो यहां फ्लैट्स बना बना के बेशते हैं, वो नीचे पार्किंग क गाड़ियां कड़ी हैं, ना ना ली कि हमारी सफाई साही से उपाती हैं, ना कुछ और, इस पे भी हम काम कर रहे हैं, हम चाहे हमें टो करानी पड़े, फिर हम टो करवाएंगे गाड़ियां, जो भी हमें एक्शन लेना होगा, इसके बाद हम छे नंबर पे भी करेंगे, और बाकी रोट सब्याक्शन होगा.